आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं शरद बाघेला। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री आज अत्याधुनिक टेैंक अर्जुन सेना को सौंपेंगे। केंद्रीय वित्त मंत्री ने कहा कि बजट देश की अर्थव्यवस्था के विकास में आवश्यक प्रोत्साहन देगा। प्रदेश में कृषि क्षेत्र में हो रहे कार्यों से राज्य को आत्मनिर्भर बनाने में मदद मिलेगी। और अच्छी खबर में आज सुनिए उमरिया जिले के कृषि वैज्ञानिकों के सब्जियों को लेकर किए गए नवाचार की कहानी। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज तमिलनाडु और केरल जाएँगे। श्री मोदी चेन्नई में अत्याधुनिक अर्जुन टैंक सेना को सौंपेंगे। इस टैंक को रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन के युद्धक वाहन अनुसंधान तथा विकास प्रतिष्ठान ने सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय के सहयोग से देश में ही डिजाइन, विकसित और निर्मित किया है। श्री मोदी चेन्नई मेट्रो रेल के पहले चरण के विस्तार का उद्घाटन भी करेंगे और वॉशर मेनपेट से विमको नगर तक यात्री सेवाओं की शुरुआत करेंगे। प्रधानमंत्री चेन्नई से अट्टीपट्टू के बीच चौथी रेल लाइन का भी उद्घाटन करेंगे। प्रधानमंत्री केरल यात्रा के दौरान भारत पेट्रोलियम निगम लिमिटेड के प्रोपलीन आधारित पेट्रो रसायन परियोजनाओं को राष्ट्र को समर्पित करेंगे। श्री मोदी कोच्चि के विलिंगडन द्वीप समूह में roll on roll off vessels को भी राष्ट्र को समर्पित करेंगे। श्री मोदी कोच्चि शिपयार्ड लिमिटेड में marine engineering training institute Vigyan Sagar का उद्घाटन करेंगे। इसके अलावा वो कोच्चि बंदरगाह में साउथ कोल बर्थ के पुनर्निर्माण की आधारशिला भी रखेंगे। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा कि केंद्रीय बजट के प्रावधानों के माध्यम से भारत आत्मनिर्भर बनने की दिशा में अग्रसर है। ये बजट कोविड से प्रभावित देश की अर्थव्यवस्था के विकास में आवश्यक प्रोत्साहन देगा। श्रीमती सीतारमन ने कहा कि सरकार के सुधारों से भारतीय अर्थव्यवस्था आने वाले दिनों में विश्व की बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में शामिल होगी। लोकसभा में कल आम बजट पर चर्चा का जवाब देते हुए वित्त मंत्री ने कहा कि सरकार ने चुनौतियों को अवसर में बदलने का काम किया और अर्थव्यवस्था के दीर्घ अवधि विकास के लिए कई कदम उठाए। श्रीमती सीतारमन ने विपक्षी पार्टियों के उस आरोप का खंडन किया जिसमें कहा गया कि सरकार ने इस बजट में विभिन्न योजनाओं के प्रावधानों में कटौती की है। उन्होंने कहा कि बजट में किए गए प्रावधानों को गलत समझा गया है। कृषि क्षेत्र के बारे में वित्त मंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत 10 करोड़ से भी ज्यादा किसानों को एक लाख पंद्रह हजार करोड़ की राशि अंतरित की गई है। वित्त मंत्री ने कहा कि रक्षा बजट में पिछले साल की तुलना में इस साल लगभग 19 प्रतिशत वृद्धि की गई है।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान प्रदेश के किसानों के हित में खेती को लाभप्रद बनाने और किसानों की आय दोगुनी करने के लिए अनेक नवाचार किए हैं। आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश के निर्माण में कृषि क्षेत्र की भूमिका महत्वपूर्ण होगी। प्रदेश के किसानों को सरकार से मिल रहे संबल से किसानों ने प्रमुख रूप से गेहूँ उत्पादन में रिकॉर्ड कायम किया। मध्य प्रदेश गेहूँ उपार्जन में पूरे देश में अव्वल रहा। किसानों के हित में कृषि उपज मंडी अधिनियम में संशोधन करते हुए ई ट्रेडिंग का प्रावधान किया गया और किसानों को उपार्जन केंद्र के साथ ही मंडी के अधिकृत निजी खरीदी केंद्र और सौदा पत्रक व्यवस्था के माध्यम से भी फ़सल बेचने की सुविधा प्रदान की गई। गेहूँ, धान और अन्य फ़सलों के उपार्जन की तैतीस हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा की राशि किसानों के खातों में अंतरित की गई। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि का लाभ मध्य प्रदेश के किसानों को मिल रहा है। किसानों की आय को बढ़ाने के लिए बेहतर प्रबंधन और सिंचाई परियोजनाओं पर कार्य किया गया। प्रदेश में अधिक से अधिक क्षेत्र में सिंचाई की उपलब्धता सुनिश्चित की गई। वर्ष 2020 तक लगभग 40 लाख सत्ताईस हज़ार हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई सुविधा विकसित की गई। देश में स्वास्थ्य कर्मियों के लिए कोविड टीकाकरण का दूसरा चरण कल से शुरू हो गया। स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने बताया कि ये दूसरी खुराक उन लाभार्थियों को लगाई जा रही है जिन्हें टीकाकरण अभियान की शुरुआत के दिन 16 जनवरी को टीका लगाया गया था। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान के निदेशक डॉक्टर रणदीप गुलेरिया ने बताया कि दूसरे चरण की तैयारियाँ पूरी कर ली गई है। हमारी विशेष श्रृंखला अच्छी खबर में आज सुनिए उमरिया ज़िले के कृषि वैज्ञानिकों की सब्जियों को लेकर किए गए नवाचार की कहानी। उमरिया के कृषि विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिकों ने अपने अनुसंधान से जैविक खेती को नया आयाम दिया है। गमलों में विभिन्न किस्मों की सब्ज़ियाँ उगाने में सफलता प्राप्त की है, जो आम लोगों के लिए फ़ायदेमंद साबित भी हो रही है।
उमरिया का कृषि विज्ञान केंद्र इन दिनों आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। दरअसल यहाँ के वैज्ञानिकों के अनूठे प्रयासों को देखने के लिए लोग दूर दूर से आ रहे हैं। कोविड के दौरान स्वास्थ्य हर किसी की पहली प्राथमिकता है। कहते हैं अच्छा खाओगे तो अच्छे रहोगे। इसलिए पौष्टिक हरी जैविक सब्जी के रोजाना इस्तेमाल को लेकर जिले के वैज्ञानिकों ने एक मॉडल विकसित किया है, जिसमें सात गमलों में सात प्रकार की सब्जियों का उत्पादन किया जा रहा है और रोजाना वैरायटी बदलकर ताजी हरी सब्जी उपयोग में लाई जा सकती है। जिले के ही हितग्राही ब्रजेश वैगा का कहना है कि वैज्ञानिकों का ये मॉडल लोगों के लिए बहुत लाभकारी है।
हम लोग कृषि विज्ञान केंद्र से हमें बहुत कुछ सीखे मिली हैं, जो कि हम लोग छत पे अपने गमलों में खेती की है सब्जियों की। इसमें पूरे जैविक खाद का उपयोग किया गया है। जैसे हम लोग इसमें सात कैरी डाले हुए हैं, सात कैरी में सात दिन के लिए अपने उपयोग के लिए। जिसमें एक में हरी सब्जी पालक भाजी है, एक में मेथी भाजी है, एक में मूली है, एक में लाल भाजी है, एक में धनिया है। इसको हम सात दिन में एक दिन में एक कैरी खाते हैं। इसमें, इसमें इसके उपयोग करने के बाद इसमें तुरंत हम सीड्स डाल देते हैं, फिर से सात दिन में तैयार हो जाते हैं।
कृषि वैज्ञानिक डॉक्टर विनीता सिंह ने बताया है कि इस मॉडल से कम जगह और कम लागत से जैविक खाद का प्रयोग कर उगाई जाने वाली इन सब्जियों में कई तरह के विटामिन, आयरन, प्रोटीन और शरीर के लिए आवश्यक तत्व मौजूद होते हैं, जो कई बीमारियों से निपटने में सक्षम हैं। इन सब्जियों के उपयोग से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ती है।
इसका मुख्य उद्देश्य यह है कि यदि हम सात क्यारियों में अलग अलग तरह की सब्जियाँ लगाएँ तो जैसी सब्जियाँ तैयार होती हैं, प्रथम दिन हम पहली क्यारी से सब्जी ले सकते हैं। इसी तरह हम हर दिन एक एक क्यारी से सब्जी ले सकते हैं और जब आठवां दिन आएगा तो हम पुनः पहली क्यारी पे पहुँच जाएँगे। तो आपको लगातार इससे सब्जियाँ मिली रहेंगी। स्पेशली जिन लोगों के पास छत नहीं है, जैसा कि हम जिन लोगों के पास स्थान नहीं है, उनके लिए ये मॉडल बनाया गया है। इससे वो अपने भोजन में विविधता भी ला सकते हैं, उनको जो पोषक तत्व चाहिए वो भी मिल सकते हैं और साथ ही साथ जो कुपोषण की समस्या है उसका भी निराकरण इससे हो सकता है।
निश्चित तौर पर कृषि वैज्ञानिकों का ये मॉडल न केवल लोगों को स्वास्थ्य के प्रति सचेत करता है, बल्कि कम साधन में भी बेहतर करने का नजरिया देता है। उमरिया से संतोष गुप्ता के साथ समाचार कक्ष से मैं दीपा सिंह।
देश में कोविड से स्वस्थ होने की दर संतानवे दशमलव तीन दो प्रतिशत हो गई है। पिछले 24 घंटों के दौरान कुल ग्यारह हजार तीन सौ पंचानवे कोविड मरीज स्वस्थ हुए हैं। कोविड से स्वस्थ लोगों की संख्या एक करोड़ छह लाख छह सौ पच्चीस हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि इस समय देश में सक्रिय मामलों की कुल संख्या एक लाख छत्तीस हजार पांच सौ इकहत्तर है। मंत्रालय ने यह भी बताया कि अब उन्यासी लाख सड़सठ हजार छह सौ सैंतालीस लाभार्थी को कोविड के टीके लगाए जा चुके हैं। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएँ, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुँह साफ रखें।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। प्रदेश भर में इन दिनों सड़क सुरक्षा माह मनाया जा रहा है। इसी के तहत छिंदवाड़ा में सिवनी रोड के पास सहारा धर्मकांटा पिरसाम में कमर्शियल ड्राइवरों की आँखों की जाँच की गई। जाँच के बाद निःशुल्क दवाओं और नंबरों के चश्मे भेंट किए गए। तेईसवीं राज्य स्तरीय राइफल शूटिंग प्रतियोगिता आज से इंदौर में आयोजित की जा रही है। और अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री आज अत्याधुनिक टेैंक अर्जुन सेना को सौंपेंगे। केंद्रीय वित्त मंत्री ने कहा कि बजट देश की अर्थव्यवस्था के विकास में आवश्यक प्रोत्साहन देगा। प्रदेश में कृषि क्षेत्र में हो रहे कार्यों से राज्य को आत्मनिर्भर बनाने में मदद मिलेगी। और अच्छी खबर में आज आपने सुनी उमरिया जिले के कृषि वैज्ञानिकों के सब्जियों को लेकर किए गए नवाचार की कहानी। इस बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।